नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि मेटास्प्रे नेजल स्प्रे का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, Metaspray nasal spray का उपयोग कैसे करना चाहिए और Metaspray nasal spray की वज़से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि Metaspray nasal spray का उपयोग करते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Metaspray एक brand name है Metaspray nasal spray के अंदर salt composition momitason होता है Metaspray nasal spray का उपयोग नजला और allergy के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है allergy या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, नाक में खुजरी होना, छींक आना और नाक का बंध होना आदी लक्षणों से राहत पाने के लिए Metaspray nasal spray का उपयोग किया जाता है इसके अलावा नाग के अंदर की सूजन को कम करने के लिए भी मेटास्प्रे नेजल स्प्रे का उप्योग किया जाता है Side Effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Metaspray Nasal Spray की वज़े से कोई Side Effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Metaspray Nasal Spray की वज़े से कुछ Side Effects हो सकते हैं, जैसे सिरदर्ध होना, नाक से खून आना, नाक के अंदर जलन, दर्ध, खुजली या सुखापन होना, मुह का स्वाद खराब होना, मुह से बद्बू आना, आखों में जलन, आखों में लालपन और आखों में धुंदलापन होना आदी Side Effects Metaspray Nasal Spray की वज़े से हो सकते हैं, ऐसा कोई लक्षन लगातार बना रहता है, तो ऐसे व्यक्तियों के लिए Metaspray Nasal Spray का उप्योग करना recommended नहीं है, अब हम डिसकस करेंगे की Metaspray Nasal Spray का इस्तमाल कैसे करना recommended होता है, आम तौर पर 12 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर Metaspray Nasal Spray की एक स्प्रे को दिन में दो बार नाक में डालने की सलाह देते हैं, Metaspray Nasal Spray को डालने से पहले आपको अपने सिर को थोड़ा सा आगे की तरफ जुका लेना चाहिए, और उसके बाद Metaspray Nasal Spray को नाक में डाल कर दबा देना चाहिए, Metaspray Nasal Spray का उप्योग करते समय नाक के दूसरे छिद्र को एक उंगली की मदद से बंद कर लेना चाहिए, Metaspray Nasal Spray को लेट कर या सिर को पीछे की तरफ जुका कर नहीं डालना चाहिए, दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले, अब हम डिसकस करेंगे कि Metaspray Nasal Spray का इस्तमाल करते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, 18 साल से कम उम्र के बच्चों में Metaspray Nasal Spray का उप्योग लंबे समय तक या बार-बार नहीं करना चाहिए, क्योंकि लंबे समय तक बच्चों में Metaspray Nasal Spray का उप्योग करने की वज़ा से बच्चों की हाइट या ग्रोथ प्रभावित हो सकती है, Metaspray Nasal Spray के अंदर मोमेटासोन स्टेरोइड दवा मौजूद होती है, जिसका लंबे समय तक बच्चों में उप्योग करने की वज़ा से बच्चों की ग्रोथ धीमी या कम हो सकती है, आपको अपनी नेजल स्प्रे को दूसरे व्यक्तियों को कभी भी इस्तमाल करने के लिए नहीं देना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने की वज़़ से इन्फेक्शन आसानी से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को फैल सकता है, Metaspray Nasal Spray का लगातार 12 सब्ता से अधिक उप्योग करना recommended नहीं है, इसलिए Metaspray Nasal Spray का इस्तमाल बार बार या ज्यादा लंबे समय तक नहीं करना चाहिए, Metaspray Nasal Spray की नई बोतल का उप्योग करने से पहले या यदि आपने Metaspray Nasal Spray का उप्योग 5 दिन से अधिक नहीं किया है, तो Metaspray Nasal Spray की पहली स्प्रे को बाहर की त देना चाहिए, प्रेग्मेंट महिलाओं के लिए Metaspray Nasal Spray का उप्योग करना recommended नहीं है, और अभी इसके बारे में परियाप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि Metaspray Nasal Spray स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुचाती है या नहीं, इसलिए Dr. केवल बहुत ज्यादा ज पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Metaspray Nasal Spray से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं